तो आज एक्सप्लोर करते हैं शिरी गंगानगर को तारीक है आज 12 मार्च हलकी हलकी जिकर्मिया आ गई है मौसक में अप्थेंडक नहीं रही है तो सोचा है कि हो ना एक संडे राइड की जाए दोस्तों के साथ तो चलते हैं भाई और गंगानगर के कुछ अच्छी अच्छी को अनेक्सप्लोरल के चांग चलिए मॉट करते हैं मौट लॉगिंग मुट मोट चलते हैं मॉट चलते हैं मेरे बाद करते हैं जैदा दूर नहीं जा रहे देखते हैं शिरी गंगानगर के उनकॉं करने को क्या रहा है ठोड़ा फूद के शहर को भी भुमा जाए बहुत और पुरानी अबादी का हाल देख लीजिए यह जी गंगन अगरपणा शलो यार यहां से निगलते हैं हाइवे बर मिलते हैं उसे क्योंकि आगे की रोड तो बहुत प्यारी हैं यहां के हलात थोड़े से खराब हैं वाई तो भाई संडे राइड की शुरुबात हो गई अभी हम रुखे हैं लग से लगबाग गंगा नगर से पंदरा किलो मेटर आगे चल कर तो भाई बहुत टाइम हो गया था चैनल पर वीडियो नहीं आई थी तो मैंने क्यों आपने शहर को एक्स्प्लोर किया जाए तो दोस्तो के साथ निकलें शब्से पहले आपको दोस्तों से इंट्रडूस कर वाता हूं इस प्यूश इसको आप जानते ही होंगे हर राइड पर आपने साथ होता है और दो नए बहुत चलने और आपको शुरूआत करते हैं और आज का प्लैन हमारा यह हम लोग जा रहे हैं गंगा न आज हम जा रहे हैं जो सो मैंने आपको बताया लैला मजनू की दरगा पर तो देखते हैं क्या है मैं तो धर्फृ पहली बार जा रहा Initi 대한 अन्र आम देख एतरा बीबी कि तरगा जो मजार पर लोकेशन पर हम जा रहे है वह तो इक्जैक्टली पाकिस्तान के बोर्डर पर ही यह वह से तीन या चार किलो मेटर की दुरी पर मात तो जो है पाकिस्तान का बोर्डर है पदमपूर में लोग ऐसे भूर रहे हैं जैसे कोई गुनाह कर दिया हो भाई हर एक आदमी हर एक इनसान ऐसे देख रहा है भाई कि बस कोनी आ गया इनके शहर में लो जी पदमपूर खटम इतना सा था जी बस छोटा सा कस्थबा और हर 15 फंद्रा बीस-20 किलोमेटर बाद आसे चोटे-चोटे कस्थबह आते रहेंगे और रोड देखो एक चोटीसी प्यारी सी सिंगल रोड और उसे पर आने वाला ट्राफिक है उसे पर जाने वाला ट्राफिक है देख के क्या लग रहा वाई एक छोटी सी गली है छोटी सी सड़क पर अगर आपको एक बात बताऊं तो यह है नेशनल हाइवे हाँ जी तो हम लोग पहुंचे हैं गसिंग पूर में छोटा सा एक और कस्वा जो किया दा है श्री गंगानेगर के अंदर और यह है उसका नेशनल हाइवे देख लीज यह है यह है रही है वी आट राइसिंग नगर और 90 किलोमेटर हम लोग आ गए हैं अब भाई गर्मी बढ़ गई है अब तो पानी की जरुवत है भाई बोडी को पानी पीते हैं फिर आगे का सफर कंटेन्यू करेंगे यहां से अब यहां से आगे का सफर कंटेन्यू करेंगे अभी इस वक्त हम है राईसिन नगर में राईस प्रेशन का चोटा सा कस्वा है और देख लीजिए आप कुछ भी नहीं है देखने को खास तो दस पंदर मिनिट के लिए आपे रुके थे चोटा सा ब्रेक लिया चायवानी प्या शंदा भी आगे का सफर करेंगे रहे ने पहली ऑफिचल रहे है कैसा मारा आ जारा बाई ब बहुत है तो रही तो रही फ्यूचर में एक लोंग ड्राइफ लाइन करेंगे पहाड बस ब्लकुल रहे हैं और भाई हमें लोग मिले थे या रस्ते में आपकी यूट्यूब पे चैनल आया चैनल को सब्सक्राइब करेंगा क्या ना है श्रीचन शोलर पावर के नाम से चै जरूर चैनल को सब्सक्राइब करेंगा वीडियो को लाइक करेंगा और बश्राइब डिसक्राइब असको है तो पहर के दो बजने वले hem राजस्थां की मूच meditating अब ही तो हिया मार्च स्टार्टिंग है जैसे जैसे जून तुलाई आएगा यहां का टेमपरेटर पचास डिग्री तक सब आ जाता है आपको देखने को मिल जाएगा आरे बारे खेट भी देखने को मिल जाएगा तो रही लेला मलनू की वह तरगा जिसके लिए हम इतनी दूर आये हैं और यह हमारी पाइक्स और यहां से डाई किलोमेटर दूर है पाकिस्तान गर्मी बहुत ही गर्मी है ऐसे लग रहा है जैसे पहुंचके भाई टेंपरेशर हो रहा है अराउंड 30 डिग्री सेल्सिस इस टाइम तो पैर के ढाई बज रहे हैं और दूसरी चीज़ग मैं बात करूँ यहां कुछ है यह बस एक शांत महोल है उसके लावा आप आ सकते हैं लेला मलनू भी जो फेमस दरगा है वो हम सकते है तब काफी यहां पर सुनने में लाए की बीड़ बाड होती है काफी नालू आते हैं पड्टिस के लावा यह पर जाला कुछ है नहीं चलिए चलते हैं देखते हैं अंदर दरगा के अंदर और उसके बाद वापिस चलेंगे यहा से तो जी यह है वो प्रेम की निशानी जिस यहां से अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ पाकिस्तान सिर्फ धाई किलोमेटर है अगर आपको लेला मजनु के बारे में अच्छे से जानना है तो मैं भी लास्ट में 10 सेगंड की वीडियो डालूँगा जिसमें इनकी कम्प्लीट स्टोरी पताई कही है उसे अच्छे से पढ़ेगा आपको लेला मजनु भी पूरी कम्प्रीट स्टोरी से मढ़ा देगी बागी ठीक है घर के पास ही अपने खुद के शहर में इतनी अच्छी इतनी फेमस जगा है तो यार पता भी नीचा तो एक बार आना सो बनता सा तो आ गई ठीक है ऐने अने ले पर आ रेंख को few अपना देश तो यह ऐसी चीजह जो उने cuando किजी तो चीजों वो टूरिष्छ Resident के प्लेशिस के रूप में अगर अपनाया जाएगा तो आऔर यहां पर आध्री इस वीडियो में अब तकक के लिए रही चलते हैं बाकि यहां से यह अभी तक का सफर काफी अच्छा था अब कर्मी बहुत हो रही है humidity बहुत ज्यादा बट रही है तो यहां और रही रुखा जाएगा चलिए आगे का सफर करते हैं इसके मिलते हैं ब्लोगिंग मौट पर और वीडियो पसंद आई है तो फ्लीज वीडियो को लाइक चलूर करिएगा और वीडियो को शेयर करेंगे तो लोगों को भी पता चलेगा कि हमारे शहर में ऐसी चीज़े भी हैं तो दिख लीजिए यह थी लैला अनुगड के अंदर पड़ता है यह चोटा सा गाम है बिंचोर उसमें ठीक है चलिए चलते हैं लो भाई निकल रहे हैं यहां से और अब हम चलाएंगे क्रूजर और प्यूश चलाएगा मेरी अपाचे चलो भाई कंटिन्यू करते हैं सफर को आगे तो प्यूश को देखके अब बता लग रहा है अगर मैं अप हुआ है एप जा एप आप संग अधर चलिए इस वीडियो बाज एपर एंट करते हैं वीडियो पसंद आ हूए तो वीडियो को लाइक करेंगा चैनल को सब्सक्राइब करेंगा और वीडियो को जादा शेयर करेंगा तो तेसे में मुसाफिर का डेवेट साइनिंग ओफ रम मैं यूट